नमस्कार दोस्तों, आज हम mboss ऐप से न्यू एक्टिवेशन मतलब न्यू इंस्टॉलेशन ऐड करना सीखेंगे। पहले हम यहाँ न्यू ऑर्डर पे जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे हमने कस्टमर मोबाइल नंबर डालना है। कस्टमर मोबाइल नंबर डालने के बाद इसको सबमिट करेंगे। ये वीडियो बस डीलर भाइयों के लिए है, प्लीज़ कस्टमर्स और इसको ना देखें और ना ही अपना टाइम वेस्ट करें। मोबाइल नंबर सबमिट करने के बाद ये वाली विंडो ओपन होगी। इसमें पहले कस्टमर का फर्स्ट नेम डालना है। First name enter name enter करने के बाद हम इसमें नेक्स्ट उसमें डालेंगे उसका लास्ट नेम। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप, ठीक है, यहाँ पे अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालना है। एक मोबाइल नंबर हम पहले ही एंटर करके जो फर्स्ट स्टेप पे था एंटर मोबाइल नंबर डाल के आगे आते हैं। यहाँ पे एक सेकंड मोबाइल नंबर और डालना होता है। ये मोबाइल नंबर डाल के डालने के बाद नीचे है ईमेल आईडी का, वो ऑप्शनल है, डालें ना डालें। इसके बाद एड्रेस, उसके बाद सेकंड एड्रेस टू में सेकंड एड्रेस जो भी है, कॉलोनी वगैरह, लैंडमार्क जो इस जगह की पहचान है वो डालना है। लैंडमार्क डालने के बाद उसके बाद पिन कोड डालेंगे।
यहाँ पिन कोड डाल दिया। इसके बाद पिन कोड डालने के बाद ये अपने आप सर्च करेगा, उसमें सिटी और सिटी मतलब डिस्ट्रिक्ट नेम आ जाएगा और स्टेट का नाम आ जाएगा। उसके बाद ये ड्वेलिंग यूनिट क्लिक आ जाएगा, एस डी यू होगा, इसको नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद हमने यहाँ किट का स्क्रैच पिन नंबर डालना है, ना कि सीरियल नंबर। ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रखने वाली बात है, यहाँ सीरियल नंबर नहीं डालना है, स्क्रैच करके जो नीचे से पिन नंबर निकलता है वो डालना है। उस स्क्रैच पिन नंबर डाल के नीचे फिर इसके बाद हम S T B type select करेंगे। चलिए मैं स्क्रैच पिन नंबर डाल देता हूँ, ये हो गया। इसके बाद ये चेक करेगा ये स्क्रैच पिन नंबर मतलब ये किट एक्टिवेट है नहीं एक्टिवेट है। अगर किट गलत होगा तो ये आगे नहीं जाएगा। इससे आप इससे कोई भी किट चेक कर सकते हो, ये एक्सपायर तो नहीं हुई या ये वैलिड किट है, यूज यूज हुई है कि नहीं हुई। अगर इसमें से या यूज हुई हो किट में कोई भी प्रॉब्लम होगा तो ये किट यहाँ से आगे नहीं जाएगा। यहाँ पे चैनल लिस्ट दिखा देगा जो जो आपके उस बैक में ना चैनल आएंगे। इसके बाद ओके कर देंगे। ठीक है, यहाँ S T B type H D smart आ गया। यहाँ जो आपने पूरा भी पूरा फिल किया है ना वो सब कुछ इसमें आएगा, पूरी डिटेल आ जाएगी आपके पास। ये एक बार दोबारा चेक करके ठीक से नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर सब चेक करके नेक्स्ट कर देंगे। और यहाँ पे ये आपका अमाउंट मांग लेगा कि कितनी अमाउंट चाहिए हमें इस पैक को बुक करने के लिए। ऊपर आप लापो नंबर डालेंगे और फिर लापो पिन नंबर डाल के प्रोसीड कर देंगे और सबमिट करना है। बस ये थोड़े बस यही काम है, इंस्टॉलेशन डन हो गया। बहुत आसान काम है। अभी थोड़ी देर में आपके सर्विस सेंटर या डीएस के पास ये पहुंच जाएगी। ये देखिए, ये एसएमएस आपके डीएस के पास पहुंच चुका है। नमस्कार दोस्तों, thank you. Video देखने के लिए धन्यवाद। कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें और लाइक करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर फिर मिलते हैं। तब तक के लिए राम राम।